तो इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि सुनील सिंह काफी गुस्से में नजर आ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि पुलिस को इस बात की सूचना देनी चाहिए थी, लेकिन जबरन उनके घर में घुसा गया है। बहरहाल अब बढ़ते अगली खबर की ओर। इसी क्रम में बिहार में जिस तरीके से बहुमत परीक्षण होना है और इसी बीच राज्य से बहुत बड़ी खबर सामने आई है, जहां पर आरजेडी के दो बड़े नेताओं के घर पर छापेमारी चल रही है। एमएलसी सुनील सिंह और राज्यसभा सांसद अशफाक करीम के घर पर सीबीआई ने छापेमारी की है। महागठबंधन सरकार की शक्ति परीक्षण के बीच आरजेडी नेता के घर में छापेमारी बिहार सरकार को असहज कर सकती है। बताया जा रहा है कि सुनील सिंह के घर पर नौकरी के बदले जमीन के मामले में ये कार्रवाई की जा रही है। इस छापेमारी पर आरजेडी सांसद मनोज झा ने कहा है कि इसे एजेंसियों की छापेमारी ना कहिए, इसे BJP के संगठनों की छापेमारी कहिए। हमारे नेता तेजस्वी यादव ने सरकार बनाने के बाद कहा है कि आइए हमारे घर में दफ्तर खोल लीजिए। हम दिल्ली, महाराष्ट्र से लेकर बिहार तक वही कहानी देख रहे हैं। एक बात समझ लीजिए कि जिस तरह से इन एजेंसियों का दुरुपयोग BJP ने किया है, जब ये सत्ता से बाहर होंगे तो इनकी जद में ये भी आएंगे, क्योंकि इनका चरित्र अब खराब हो गया है। दिल्ली में कौन बैठे लोग राजनीतिक लोग नहीं हैं, आपराधिक माइंड के लोग हैं। और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य ने भी इशारों में BJP पर ट्वीट करते हुए हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि वो डरेंगी नहीं, वो झुकेंगी नहीं, समाजवादियों की सरकार है, बिकेगी नहीं। और धार जिले की कुक्षी तहसील में हुए किसान समस्या आंदोलन में आए क्षेत्र लेकर Congress के जो नेता हैं और कार्यकर्ता, उन्हीं को संबोधित करते हुए विधायक बघेल ने BJP को आड़े हाथों लपेटा है। उन्होंने BJP के दौरान कहा है कि BJP ने हमें कहा था कि तुम्हारी सरकार पंद्रह महीने रही, क्या किया? मैं पूछना चाहता हूं कि तुम्हारी सरकार अभी पच्चीस महीने से है, तुमने डूबे प्रभावितों और किसानों के लिए आखिर क्या किया है? खूब चला आरोप और प्रत्यारोप का ये दौर। और इस दौरान आपको बता दें कि व्हाट्सएप और फेसबुक पर भी टारगेट किया गया है और बोला गया है कि फेसबुक और व्हाट्सएप पर खेल खेले जा रहे हैं। आरोप प्रत्यारोप का एक खेल है और अगर खाद की दिक्कत दूर नहीं होती तो इस आंदोलन को दिल्ली तक लेकर जाने की भी बात कही गई है। साथ ही आपको बता दें कि इस बीच डूबे से प्रभावित हुए लोगों को बिजली, पानी और मुआवजा राशि देने की मांग भी उठाई गई है। और इसी खबर के साथ ही बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Aaryaa News.